The M A C classes key to unlock the success Kalyan Prakanpur.
नमस्कार साथियों, स्वागत है सभी का। आप सभी लोग जो the Mac classes की ऑनलाइन क्लासों का अध्ययन कर रहे हो, इस पे हम लोग उपसर्गों की श्रृंखला का अध्ययन कर रहे थे। आपने उपसर्गों का एक ब्रीफ रिव्यू ले भी लिया था। आप लोग उसका संक्षिप्त विवेचन समझ गए थे कि हम लोग उपसर्ग कहते किसको हैं, और उपसर्गों को हमने भेद प्रभेदों के माध्यम से उनकी संख्याएं भी तय करने का प्रयास किया था। हालांकि आप लोगों को खाली Sanskrit की संख्याएं याद करनी है कि Sanskrit की संख्या कितनी होती है, बाईस होती है। अब हम क्रम से एक एक उपसर्ग को उठा करके उसको किस तरीके से संधि और समास के साथ जोड़ेंगे, ये बातें आपको तय करनी है। हम सबसे पहला एक उपसर्ग होता है हमारा निस, नाप्य छोटी की मात्रा और सा। निस का अर्थ क्या होता है? निस माने होता है रहित, और इससे बनने वाला कोई भी शब्द जो होगा वो हमारा अव्ययीभाव समास होगा, एक अव्ययीभाव समास। दूसरा, इससे बनने वाला जो शब्द होगा वो विसर्ग संधि का उदाहरण होगा। तीसरी बात, इससे बनने वाला जो भी शब्द होगा वो कैसा शब्द होगा? वो तत्सम शब्द होगा। देखो, इससे तीन बातें तय हुई हमारी। निस उपसर्ग जब भी होगा तो वो रहित के अर्थ में होगा। निस शब्द से जब भी कोई शब्द बनेगा तो वो अव्ययीभाव का शब्द बनेगा। निस शब्द से जो भी संधि बनेगी तो विसर्ग संधि बनेगी। निस शब्द का बना हुआ शब्द कैसा होगा? वो तत्सम शब्द होगा। अब विसर्ग संधि बनेगी, विसर्ग संधि की स्थितियां हमने पहले भी तय कराई, आप इस पे भी तय करके देख लो। निस का योग, निस के अंतिम सा का योग यदि सा से, दंतव्य सा से हो जाए या ता से हो जाए तो निस्का आने वाला सा सदैव दंतव्य सा पे परिवर्तित होगा। ठीक, निस्का सा यदि चा से, छा से या तालव्य सा से योग करेगा तो सदैव तालव्य सा ही बनाएगा। निष्का चा छा शा, और एक और इसका रूप होता, निष्का रूप होता, जब कभी भी निष्का सा का से या फा या पा से योग करेगा तो सदैव मूर्धन्य सा ही बनेगा। देखो, एक इसके साथ साथ आप विसर्ग संधि का भी आप उदाहरण समझ रहे हो। निष्का सा जब शा या दंतव्य सा या ता से योग करेगा तो सदैव दंतव्य सा पे बदलेगा। निष्का सा चा छा या तालव्य सा से बनेगा तो सा ही बनेगा। निष्का सा जब का से, फा से या पा से योग करेगा तो सदैव मूर्धन्य सा ही आएगा। आप इसके उदाहरण देखो, जैसे हमने कहा निस्तेज, आप देखो निष्का योग शा से हुआ, ता से हुआ तो इसने निस्तेज किया। हमने कहा निस्तारण। आप देखो हमने कहा निस्संदेह, आपने नि उपसर्ग देखा और आपने संधि तय कर ली कि कौन सी संधि होगी, विसर्ग संधि होगी। अब ये भी आपने तय कर लिया कि निष्के सा का योग जब भी ता से हुआ तो शा बना, ता से हुआ तो शा बना और शा से हुआ तो भी दंतव्य शा बना। और अगर आपसे ये शब्द कैसे हैं हमारे, ये शब्द हमारे तत्सम शब्द हैं। और तीसरी बात, अगर इस किसी शब्द पे भी आपसे समास पूछा जाएगा तो आप कौन सा समास बताओगे, अव्ययीभाव समास बताओगे। आप निष्का चाचा सा से योग देख लो, निष्का जैसे हमने कहा निश्चित, अब देखो चा चा से योग शा ने किया तो कौन सा सा बना, तालव्य सा बना। हमने कहा निश्चल, निश्चित का चा और छा से योग हुआ तो कौन सा सा मध्य पे आया, तालव्य सा आया। इसी तरीके से इस पे देख लो, हमने कहा निष्फल, हमने कहा निष्पाप, हमने कहा निष्प्रभाव। आप देखो निष्का योग ये तय हो गया कि इन शब्दों पे कैसे परिवर्तन हुआ, ये हमने इससे स्पष्ट किया कि सारे शब्द हैं तो विसर्ग संधि के, लेकिन सा का परिवर्तन किस आधार पर हुआ, जब दंतव्य से किया तो उसने दंतव्य वाला बनाया, तालव्य के किसी वर्ण से किया तो मध्य पे तालव्य सा आया, और का पा और फा से योग किया तो सदैव मध्य पे मूर्धन्य वाला सा आया। इन सारे शब्दों पर जब आप देखते हो तो संधि पूछेगा तो आप बताओगे विसर्ग संधि है। ये सारे शब्द कैसे शब्द हैं हमारे, ये सारे शब्द हमारे तत्सम शब्द हैं। अगर इसके किसी भी शब्द पे समास पूछेगा तो आप कौन सा समास बताओगे, अव्ययीभाव समास बताओ। आपने देखो, और अगर उपसर्ग पूछेगा तो, तो आप बता ही दोगे। इसके किसी भी शब्द पे उपसर्ग पूछेगा तो आप कौन सा उपसर्ग बताओगे, निस उपसर्ग। आप देखो निस छोटा ऐसा उपसर्ग आपके चार प्रकरणों को लेकर के चल रहा है। ऐसा हम प्रत्येक उपसर्ग के साथ में आपके साथ में तय कराएंगे। आपका एक उपसर्ग का प्रकरण पढ़ने से आपके चार प्रकरण पुराने से रिवीजन शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप निष्का हो गया। एक अगला उपसर्ग, अब हम दुस उपसर्ग की बात करेंगे। दुस उपसर्ग के तीन अर्थ हुए, बुरा, दुष्ट और कठिन। निस वाले पे हमने समास तय किया था, हमने अव्ययीभाव समास है, फिर दोबारा से कर दें।
बोल दीजिए, केवल केवल बोल दीजिए, अठारह सेकंड का कर देंगे।
अब हम दुस उपसर्ग की, आपने पहला उपसर्ग निस पढ़ा था, अब हम दूसरा उपसर्ग दुस की बात करेंगे। दुस के हमने तीन अर्थ तय कर लिए, बुरा, दुष्ट और कठिन। निस वाले पे हम समास तय कर चुके थे, अव्ययीभाव समास है। और दुस वाले पे कौन सा समास होगा, दुस वाले पे सदैव कर्मधारय समास होगा। संधि कौन सी होगी, संधि विसर्ग संधि होगी। बनने वाला शब्द किस कोटि का होगा, बनने वाला शब्द सदैव तत्सम कोटि का होगा। और विसर्ग संधि किस आधार पर तय होगी, विसर्ग संधि के भी देखो आपने, हमने एक, दो और तीन नियम तय कर दिए।
यहाँ पर आप पुराने वीडियो देख करके आप उसको विस्तृत समझ सकते हो, इस पे आप रिवीजन के रूप में भी ले सकते हो। दुष्का योग, दुष्का अंत में आने वाला सा जब भी शा और ता से योग करेगा तो वो दंतव्य शा पे बदल जाएगा। दुष्का अंतिम शा यदि चा से, छा से या तालव्य शा से योग करेगा तो मध्य पे तालव्य शा बन जाएगा। दुष्का जो सा है वो यदि पा से, फा से या का से योग करेगा तो मध्य पे मूर्धन्य सा बनेगा। किस तरीके से बनेगा आप उदाहरण देखो। जैसे दुष शब्द है, हमने कहा दुस्साहस। आप देखो दुष्के सा ने दंतव्य सा से योग किया तो साथ में शब्द क्या बना, मध्य पे दंतव्य सा आया और शब्द बन गया दुस्साहस। हम दूसरा उदाहरण देखें, हमने कहा दुस्तर, हमने कहा दुस्तेज। देखो सभी के अर्थ हैं। दुस्साहस माने कठिन साहस, दुस्तर कठिन जिसको तैरना पार करना हो, दुस्तेज बुरा तेज बुरा प्रकाश। आप इस पे देखो चा वाले पे आ जाओ, शाह का योग कराएं, हमने कहा दुष्चरित्र। जब आप दुष्चरित्र लिखते हो तो मध्य पे तालव्य शाही तो बनाते हो, दुष्चरित्र अर्थात जिसका चरित्र बुरा है। एक आप शब्द देखते हो दुशासन, आप शाह के इस वाले रूप पे आ जाओ, का वाले पे, का फासे योग कराएं इसको, तो हमने कहा दुष्प्रभाव, दुष्कर्म, दुष्फल। देखो आप इसके किसी भी शब्द को जब वो पूछेगा, ऐसे बनने वाले सैकड़ों शब्द, हजारों शब्द मिलेंगे आपको। जब भी कोई भी शब्द बनेगा दुष उपसर्ग से तो संधि कौन सी बनेगी? विसर्ग संधि। शब्द कैसा होगा? तत्सम शब्द होगा। समास कौन सा होगा? कर्मधारय समास होगा। एक इस पे अपवाद के रूप में आप इसको स्थापित करो, दुशासन। आप सब दुशासन को पहचानते हो। दुशासन महाभारत का एक पात्र था। जब आप दुशासन का नाम लेते हो तो हमें उसी दुशासन की छवि मेरे हृदय में अंकित होती। तो आप दुशासन को किस समास पे डालोगे? हमने आपको बहुब्रीहि समास जब बताया था तो हमने इसकी परिभाषा के साथ में आपको स्पष्ट रूप से समझाया था। अगर दुशासन शब्द आएगा तो उपसर्ग तो इस पर दुष रहेगा, संधि पूछेगा तो विसर्ग रहेगी, शब्द पूछेगा तो तत्सम रहेगा, लेकिन समास पूछेगा तो बहुब्रीहि। बाकी किसी भी समास पे, किसी भी शब्द पे समास पूछेगा तो आप कौन सा समास बताओगे? कर्मधारय, संधि विसर्ग, शब्द तत्सम। ये हो गई दुस उपसर्ग। आपने दो उपसर्ग पढ़ लिए। एक अगला उपसर्ग जो होगा वो होगा निरुपसर्ग। आपने निस उपसर्ग पढ़ लिया और आपने दुस उपसर्ग पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे अपना निरुपसर्ग।
देखो निर, नी लिखा, रा पे हलंत लगाया। निर का उपसर्ग का जो अर्थ होता है, निर माने होता रहित, निर माने होता निषेध, निर माने अभाव या निर माने अनजान, और भी इसके अर्थ होते हैं। आप नी का अर्थ जब भी होगा तो रहित के अर्थ में आएगा। इससे बनने वाला शब्द जो होगा वो सदैव अव्ययीभाव समास बनेगा। संधि जो बनेगी वो विसर्ग संधि बनेगी। शब्द जो बनेगा वो तत्सम शब्द बनेगा। अब आप देखो, हमें समास तो तय है, तत्सम शब्द भी तय है, हमें खाली विसर्ग संधि की स्थितियां तय करनी है कि विसर्ग संधि हमारी किन स्थितियों पर तय होगी। जो निरुपसर्ग है, यदि निर का रा किसी व्यंजन से योग कर जाए, यदि ये रा किसी व्यंजन से योग करेगा तो ये वाला रा रेफ का रा बन जाएगा। अभी हम जब रा के प्रकार बताएंगे तो रा के हम आपको चार प्रकार बताएंगे, उसमें से एक ये रा होता है रेफ का रा। जब विसर्ग लिखते हो, जब आप दुर्बल लिखते हो, निर्बल लिखते हो, तो आप ऊपर रेफ का रा, जो हमारे रेफ माने होता है जो सर पे सवार हो, ऐसा रा जो सर पे सवार होता है उसको हम रेफ का रा बोलते हैं। ये कौन सा रा हुआ? रेफ का रा। निर का रा यदि व्यंजन से योग करेगा तो वह रेफ के रा में परिवर्तित हो जाएगा। अब देखो, ये निर का रा यदि किसी स्वर की मात्रा से या स्वर से योग करेगा तो सदैव रा पूरा रा हो जाएगा, रा पूर्ण वर्ण हो जाएगा। और निर का रा यदि किसी रा से योग करेगा तो मध्य का रा लोप होकर नी के स्वर को दीर्घ कर देगा। देखो छोटी छोटी सी बातें आपके कितने तरीके से आपको सही कर सकते हो। निर का रा यदि किसी व्यंजन से योग करेगा तो क्या बनाएगा? रेफ का रा बनेगा। निर का रा यदि किसी स्वर से योग करेगा तो रा पूर्ण वर्ण हो जाएगा। निर का रा यदि रा योग करेगा तो निर वाले रा का लोप होकर के और जो रा होगा, जो नी होगी, नी पे जो स्वर लगा होगा वो स्वर दीर्घ हो जाएगा। किस तरीके से आप उदाहरण देखो, जैसे निर का रा किसी व्यंजन से योग करता है, हमने कहा निर्बल, हमने कहा निर्जन, हमने कहा निर्गम। आप देखो सभी पे निर के रा ने बा से योग किया तो रेफ का रा बना, निर के रा ने जा से योग किया तो रेफ का रा बना, निर के रा ने गा से योग किया तो रेफ का रा बना। आप देखो निर्बल, निर्जन, निर्गम सभी में रेफ का रा लगा हुआ। अब देखो रा पूर्ण कैसे होगा, हमने कहा निर अनुनासिक, हमने कहा निराशा। अब निर का रा हमारा स्वर से योग कर रहा तो रा मध्य पे हमारा पूरा हो रहा। हमने कहा निरपराध, निर के रा ने अपराध के आ से योग किया तो वह शब्द बन गया निरपराध। हमने कहा निरभिमान। अब आप देखो हमने सभी पे रा पूरा कर दिया। निर अनुनासिक आ से योग किया, निराशा बड़े आ से योग किया, निरपराध ने अपराध के आ से योग किया, निरभिमान ने अभिमान के आ से योग किया, सभी पे रा पूरा हुआ। इस पे रेफ का रा बना और इस पे पूरा रा बना। अब इस वाले पे आ जाओ, निर का रा जब रा के किसी वर्ण से किसी शब्द से योग करता है तो वो निर का नी दीर्घ हो जाता है। जैसे हमने कहा नीरव, नीरस, नीरोग। इसी कारण से निरोग निरोग नहीं सही होता, नीरोग सही होता। हमने कहा नीरज। सभी पे आप देखो ना, ना पे छोटी थी ना पे बड़ी हो गई। क्यों हो गई? क्योंकि बाद वाले पद का प्रारंभ रा से हो रहा है। तो जब भी निर का रा यदि रा से बनने वाले किसी शब्द से योग करेगा तो मध्य के निर वाले रा का लोप होकर के और जो पूर्व में आने वाला स्वर है वह दीर्घ हो जाएगा। आप देखो सभी शब्दों की विस्तृत रूप से जब आप देखते हो सभी पे आपने कौन सा समास तय किया? अव्ययीभाव। सभी पे संधि कौन सी शब्द हुई? विसर्ग संधि। खाली स्थितियां परिवर्तित हुई और शब्द कैसा बना? तत्सम शब्द। एक उपसर्ग हमारी तीन चीज़ों को तैयार करा रहा। अगर जब कभी भी किसी भी शब्द पे नी दिखाई दिया, निर उपसर्ग दिखाई दिया तो हम कौन सी समास बताएंगे? अव्ययीभाव। संधि कौन सी बताएंगे? विसर्ग संधि। शब्द कैसा होगा? तत्सम शब्द। हमने तीन उपसर्गों का तय कर लिया, अध्ययन कर लिया। एक तो हमने निस तय किया, दूसरा हमने दुस तय किया, तीसरा हमने निर तय किया। एक और उपसर्ग हम तय करें, हम अगला उपसर्ग दुर वाला तय करें कि दुर उपसर्ग में किस तरीके से स्थितियां बदलेंगी और दुर उपसर्ग का अर्थ क्या होता। दुर का अर्थ होता बुरा, दुर का अर्थ होता दुष्ट, दुर का अर्थ होता कठिन। और इस इससे बनने वाला कोई भी जो शब्द होगा वो समास कौन सा होगा? वो समास होगा कर्मधारय। संधि कौन सी होगी? संधि होगी विसर्ग। और शब्द कैसा बनेगा? शब्द बनेगा तत्सम। आपको ये चारों एक ऐसे लगते होंगे और हैं भी, निस निर दुस दुर, ये हम आपको विसर्ग संधि पे पूर्व में बता भी चुके हैं। लेकिन जब इनको आप विस्तृत रूप से इनके, अभी तो हम चार चार पाँच पाँच उदाहरण दे रहे हैं, जब हम कई ढेर सारे उदाहरणों की बात प्रैक्टिस में कभी करेंगे तब आपको स्पष्ट होगा कि दूनी से किस तरीके से हमारे समास संधि के प्रकरण को भी सही होता है। इस तरीके से जब बाईसों उपसर्ग को आप पढ़ोगे तो आपको उपसर्गों के प्रति निश्चित रूप से लगाव बढ़ेगा और हिंदी के प्रति आप बिल्कुल जागरूक और प्रेम के तरीके से आप इसके अध्ययन करना शुरू, प्रेम के आप अध्ययन करना शुरू करोगे। ठीक है, इसी तरीके से हम दूर वाले को जरा उदाहरणों के साथ में और स्पष्ट करते हैं, फिर इसको हम विराम देंगे। दूर के आप दूर की लेकिन विसर्ग संधियों पे हम स्थितियां तय करें। दूर का जो राह है यदि वो किसी व्यंजन से योग करता है तो ये भी रेफ के रा में बदल जाता है, रेफ का रा हो जाता है। दुर का रा यदि किसी स्वर से योग करता है तो रा पूर्ण वर्ण हो जाता है, और दुर का रा यदि किसी व्यंजन से योग हो गया, यदि किसी स्वर से योग हो गया, और दुर का उसी तरीके से यदि रा से बनने वाले किसी भी शब्द से योग होगा तो दू का जो दू में लगा हुआ स्वर दीर्घ हो जाएगा। अब आप इसके उदाहरण को देखो, जैसे हमने कहा दुर्जन, हमने कहा दुर्बल, हमने कहा दुर्गम, हमने शब्द कहा दुर्व्यवहार। आप देखो सब पहले वाले उदाहरणों को देखो, आप दुर के रा ने जा से योग किया, ये रा कौन सा हो गया, रेफ का रा। दुर के रा ने बा से योग किया, रेफ का रा बन गया। दुर्गम का गम से गा से योग किया, रेफ का रा बन गया। दुर्व्यवहार ने व्यवहार किसी व्यंजन से योग किया तो वह रेफ का रा बन गया। ये देखो मध्य पे अगर व्यंजन का योग हुआ तो मध्य ये रेफ का रा परिवर्तित हो गया। अब ये पूरा कैसे हुआ, हमने कहा दुरवस्था। एक बात आप लोग ध्यान रखना, ये शुद्ध शुद्ध पे पूछा जाने वाला शब्द बहुत खूब ये पूछा जाता है। शब्द लिखा होता दुरावस्था और हमें भी लगता दुरावस्था सही है। अब दुरावस्था क्यों नहीं सही है? दुर के रा पे जो हलंत लगा है ये अवस्था के आ से मिला तो ये रा पूरा हो गया और ये दुरा दुरावस्था ना होकर के दुरवस्था शब्द बना। जैसे एक आधे और उदाहरण देख लो आप, हमने इसके साथ पे कहा, हमने कहा दुराचार, हमने कहा दुराचार के बाद में हमने कहा दुरुपयोग, इस पे आ से योग किया, इस पे बड़े आ से योग किया, इस पे छोटे ऊ से योग किया, सभी देखो राको उसने सभी ने पूरा किया। अब इसी तरीके से इस वाले पे आ जाओ आप, इस पे हमने कहा दुर का रा यदि रा से योग करेगा तो दू पे लगा हुआ छोटा ऊ बड़े ऊ पे बदल जाएगा। हमने शब्द बोला दूराज, हमने शब्द बोला दूरोग। रा से दुर का रा, राज शब्द से रा से योग किया तो दाग पे आने वाला छोटा ऊ बड़े ऊ पे बदल गया, दा पे लगा हुआ छोटा ऊ रोग शब्द से योग हुआ तो बड़ा ऊ बदल गया, दुरोग हो गया। अब आप देखो दुर्जन हुआ, दुर्बल हुआ, दुर्गम, दुर्व्यवहार, दुर्वस्था, दुराचार, दुरुपयोग, दुराज या दुरोग, ऐसा कोई भी शब्द आपके सामने आएगा तो आप देखते ही इस पे उपसर्ग कौन सा बताओगे, दुरुपसर्ग बताओगे, संधि कौन सी बताओगे, विसर्ग संधि बताओगे, समास कौन सा होगा, कर्मधारय समास होगा, इससे बनने वाला शब्द कैसा होगा, तत्सम शब्द होगा। और इससे मिलते जुलते आप ढेर सारे उदाहरणों को पढ़ना, इससे विपरीत कोई भी स्थितियाँ नहीं बनेगी। संधि तो विसर्ग रहेगी, समास तो कर्मधारय रहेगा। आपका ये जो शब्द जो भी होगा वो तत्सम शब्द होगा। आप इसी क्रम से आप एक एक उपसर्गों को तय करोगे। उपसर्गों का प्रकरण हो सकता है चार पांच क्लासों तक चला जाए, लेकिन उपसर्गों के माध्यम से हमारे चार प्रकरण तय हो रहे हैं। हम संधि भी सही से रिवीजन कर ले रहे, समास भी करे देते हैं, सब शब्दों के प्रकारों को भी पहचानने लगे, और इन शब्दों को जब विच्छेद कराएगा तो भी आप आसानी से तय कर लोगे। इसी क्रम पे हम आगे वाले जो उपसर्ग हैं उनका अध्ययन हम अगले वीडियो पे करेंगे। तब तक के लिए आप जुड़े रहिए, बस देखते रहिए the Mac classes. धन्यवाद।
The Mac classes key to unlock the success Kalyan Prakan Per.